Hello friends, welcome to GKMCQ। कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे और स्वस्थ होंगे। आप सभी के लिए मैं कुछ न्यूमेरिकल्स लेकर आया हूं और ये न्यूमेरिकल्स प्रीवियस ईयर्स एग्जाम्स में पूछे गए न्यूमेरिकल्स हैं रेलवे के द्वारा, और ये न्यूमेरिकल्स आप लोगों को करना है। अभी यदि आप, मैं आपको जितना न्यूमेरिकल्स बता रहा हूँ, आप यदि इसको पूरा पूरा कंप्लीट कर लेते हैं तो आपको आने वाले group d exams में एक numerical जो क्वेश्चन होगा, एक क्वेश्चन वो पक्का बन जाएगा। और बहुत सारे बच्चे इसी क्वेश्चन को नहीं कर पाते और उनका सिलेक्शन रह जाता है। तो आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक है। मैं ज़्यादा टारगेट नहीं रखता हूँ। इसका नेक्स्ट पार्ट आने के लिए मैं आपको इस वीडियो का मात्र थर्टी लाइक्स का टारगेट रखता हूँ। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन मेरा है, विराम से प्रारंभ करके एक वस्तु 16 मीटर पर सेकंड स्क्वायर के त्वरण से चलती है और 5 सेकंड में तय की गई दूरी निकालना है हमको, ठीक है। वस्तु द्वारा प्रथम 5 सेकंड में तय की गई दूरी हमको निकालने के लिए कह रहा है। तो सबसे पहले हम लोग देख रहे हैं कि विराम से प्रारंभ करके, हमारे क्वेश्चन में दिया गया है विराम से प्रारंभ करके, यानी प्रारंभिक वेग जो है वो जो हो जाएगा u, वो हमारा हो गया जीरो। प्रारंभिक वेग u जो हो गया वो हो गया हमारा जीरो, ठीक है। प्रारंभिक वेग u जो हो गया वो क्या हो गया, जीरो हो गया। यहाँ पे देख लीजिए कि हम किस तरह से सॉल्व कर रहे हैं। आप लोगों को बिल्कुल इसी तरह से शुरू शुरू में सॉल्व करना है ताकि आपको याद रहे कि किस तरह से कोई क्वेश्चन बनता है। प्रारंभिक वेग u जो हो गया वो जीरो दिया हुआ है। कोई भी वस्तु जब विराम से प्रारंभ होती है तो उसका जो प्रारंभिक वेग होता है वो जीरो हो जाता है, ठीक है। और इसमें जो है एक वस्तु 16 मीटर पर सेकंड स्क्वायर के त्वरण से, त्वरण दिया हुआ है, त्वरण को हम लोग एक्सेलरेशन कहते हैं, इसीलिए हम लोग इसको ए से सूचित करते हैं। और ए कितना दिया हुआ है मेरा, 16 मीटर पर सेकंड स्क्वायर दिया हुआ है, ठीक है। और टी जो है हमारा सेकंड, प्रथम 5 सेकंड में टी जो है वो हमारा टाइम ये दिया हुआ है 5 सेकंड। कितना दिया हुआ है, 5 सेकंड दिया हुआ है। हम लोग देख रहे हैं क्वेश्चन में इस प्रकार से। तो हमको क्या निकालना है यहाँ पर, हमको निकालना है यहाँ पर दूरी। तो दूरी होता है s बराबर, तो s बराबर जो दूरी होता है, तो सबसे पहले s बराबर दूरी होता है। तो यहाँ पे हम लोग फार्मूला लगाएंगे, कौन सा फार्मूला लगेगा हम लोग का, कि s बराबर U T plus half A T square. इस फार्मूला से इस सवाल का सॉल्यूशन होगा, ठीक है। ये क्या है फार्मूला। तो s यहाँ पर हम लोग रख देंगे, s बराबर यहाँ पे हमारा दूरी हो जाता है, u हमारा दिया हुआ है जीरो और t हमारा दिया हुआ है 5, फिर मेरा हाफ यहाँ पे a दिया हुआ है 16, ये कितना दिया हुआ है 60 दिया हुआ है, और फिर यहाँ पे हमारा t जो है वो कितना दिया हुआ है 5 दिया हुआ है, और इसका स्क्वायर भी है, कि इसका स्क्वायर भी, तो 5 है यहाँ पे, 5 सेकेंड है, इसका स्क्वायर भी है।
तो चलिए हम लोग देख लेते हैं, इसको आगे करते हैं हम लोग, ठीक है। तो ये पूरा टर्म हमारा जीरो हो जाता है, आप लोग देख रहे हैं कि ये पूरा टर्म जीरो हो जाता है और ये दिया है 16 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर दिया हुआ था। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं, अगले वाले यहाँ से टू से काट दिए एट बार, तो यहाँ हो जाएगा हमारा eight metre second square into कितना हो जाएगा हमारा, तो यहाँ पे हमारा eight metre per second square हो जाता है और यहाँ पे हो जाएगा हमारा कितना पच्चीस, तो पच्चीस हो जाता है, यहाँ सेकेंड हो जाता है तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, यहाँ पच्चीस सेकेंड हो गया। इसको क्लियर कर लिए हम लोग, तो टोटल कितना हो गया यहाँ पे एस जो है हमारा वो हो गया जीरो प्लस ये हो गया दो सौ, ठीक है। तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो गया, ठीक है। तो दो सौ इस क्वेश्चन का, दो सौ मीटर जो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्लियर। तो दूरी हमको निकल गई। चलिए हम लोग अब अगले क्वेश्चन को करते हैं, ठीक है। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है हमारा एक वस्तु विरामावस्था में 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर के त्वरण से चल रही है तो 5 सेकंड में वह कितनी दूरी तय करेगा। विरामावस्था से जैसे ही बोला तैसे ही हम लोग क्या करेंगे, u ले लेंगे जीरो, u क्या करेंगे जीरो ले लेंगे और फिर जो है हमारा हो जाएगा u हो जाएगा जीरो और फिर हमारा a जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर और फिर हमारा यहाँ पे एक्सेलेरेशन दिया हुआ है 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के त्वरण से, त्वरण मतलब होता है, त्वरण का इंग्लिश होता है एक्सेलेरेशन और उसको हम लोग सूचित करते हैं ए से। फिर हमारा टी टाइम जो दिया वो कितना दिया हुआ पाँच सेकंड दिया हुआ, कितना दिया हुआ पाँच सेकंड, ठीक है। तो हमको फिर से यहाँ पे वही बात क्या बोल रहा है कि हमको यहाँ पे आपकी दूरी निकालिए यानी एस निकालना है, तो हमको वही फॉर्मूला लगाना है U T plus half A T square, U T plus half A T square. तो यहाँ जीरो हो जाएगा, ठीक, टी हमारा कितना दिया हुआ है पाँच सेकंड दिया हुआ है, ठीक है। तो टी यहाँ पे पाँच, फिर यहाँ पे प्लस हाफ ए दिया हुआ है हमारा दस, ठीक है, दस मीटर पर सेकंड स्क्वायर दिया हुआ है, दस मीटर पर सेकंड स्क्वायर दिया हुआ है, ठीक है। फिर हमारा जो है यहाँ पे दिया हुआ है टी, टी दिया हुआ है पाँच सेकेंड, तो ये जो हो जाएगा पाँच सेकेंड यहाँ हो जाएगा, ठीक है। इसका भी स्क्वायर हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा पाँच सेकेंड, इसका भी स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो क्योंकि ए टी स्क्वायर है तो ये वाला टर्म तो टोटल टोटल जीरो हो गया, एस बराबर, एस बराबर यानी एस यहाँ पे दूरी निकाल रहे हैं हम लोग, तो एस बराबर हो जाता है, तो जीरो प्लस हाफ हो गया, तो ये दो से काट रहे हैं इसको फाइव, ठीक है। तो पाँच मीटर पर सेकेंड स्क्वायर हुआ और फिर यहाँ पे हमारा पाँच क्या कहता है पाँच हुआ यहाँ पे, और यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं फाइव हो गया और यहाँ पे देखिए तो पच्चीस हो रहा है, कितना हो रहा है पच्चीस हो रहा है। तो टोटल जो हमारा डिस्टेंस हो जाएगा वो हो जाएगा जीरो प्लस एक सौ पच्चीस, तो टोटल जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा एक सौ पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। तो एक सौ पच्चीस मीटर यहाँ पे हमारी टोटल दूरी निकल जाएगी, ठीक है।
चलिए हम लोग अब अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है उसको देख लेते हैं। एक चलती हुई कार में ब्रेक लगने से ढाई मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के मंदन से 10 सेकेंड में रुक जाती है, तो उसका प्रारंभिक वेग क्या होगा? हमारा क्वेश्चन यही है, उसका प्रारंभिक वेग क्या था हमको बताना है। तो सबसे पहले यहाँ पे हमको जो जो पूछ रहा है हमको वो दीजिए देखना होगा। हमको सबसे पहले यहाँ पे क्या दिया हुआ है, मंदन, मंदन दिया हुआ है। तो मंदन कितना दिया हुआ है, ढाई मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, 2.5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर दिया हुआ है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। भी हमारा क्या दिया हुआ है, जीरो मीटर पर सेकेंड, ठीक है। दस सेकेंड में रुक जाती है, जैसे ही कोई रुकी उसका तो हो गया वो भी जीरो हो गया, ब्रेक लग गया तो यहाँ पे भी उसका जीरो हो जाएगा। यू हमको निकालना है, प्रारंभिक वेग, प्रारंभिक वेग को यू से सूचित करते थे और यू हमको निकालना है, ठीक है। टी हमारा दिया हुआ है दस सेकेंड, टी हमारा कितना दिया हुआ है, दस सेकेंड, ठीक है। और हमारा जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, मैं आप सभी को बता देता हूँ। भी बराबर फॉर्मूला होता है u plus A T, v बराबर u plus A T, ये हमारा फॉर्मूला होता है। तो u बराबर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, v माइनस ए टी, ये इधर आ जाएगा, प्लस में है बराबर के साइड आएगा तो माइनस में हो जाएगा, तो v minus A T U बराबर, समझ गए आप लोग। तो ये प्लस में है ए टी, इधर आ जाएगा बराबर के तो माइनस में हो जाएगा, तो भी ये हो गया इससे, ठीक है। तो यू हमको नहीं पता है, ठीक है, भी हमको पता है कितना है, जीरो है, ए हमको पता है कितना है, तो ए जो है हमारा जब मंदन में है, और मंदन में जब कोई चीज रहता है तो वो रहेगा माइनस में, किसमें रहेगा, माइनस में रहेगा, तो माइनस टू पॉइंट फाइव देंगे, ठीक है। और टी हमको पता है कितना, तो टी हमको पता है दस सेकेंड, कितना, तो दस सेकेंड, तो ई हो जाएगा जीरो से माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो zero plus two point five हो जाएगा। और फिर इसको हम लोग कितना से कर देंगे, दस से मल्टीप्लाई कर देंगे, दस से मल्टीप्लाई करेंगे, ई पॉइंट उड़ा यहाँ दस, तो ई दस दस कट गया, तो कते हो गया यू, यहाँ से you start किए तो यू हो गया यहाँ पे, तो जीरो प्लस पच्चीस, तो कते हो गया यू, यू हो गया पच्चीस। तो प्रारंभिक मेरा प्रारंभिक वेग जो था वो कितना था, पच्चीस मीटर पर सेकेंड। क्लियर हो गया आप सभी को, कोई दिक्कत नहीं, जो भी दिक्कत होगा कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, आपको उसका सॉल्यूशन मिल जाएगा। चलिए चार और पांच नंबर के दो क्वेश्चन और हैं, अभी हम लोग ये दो क्वेश्चन भी कर लेते हैं, ठीक है। चलिए मैं क्वेश्चन पढ़ देता हूँ। चार नंबर का जो क्वेश्चन है क्या कह रहा है, कह रहा है एक बस चौवन किलोमीटर पर घंटा की चाल से चल रही है, ड्राइवर द्वारा ब्रेक लगाने पर वो आठ सेकंड में रुक जाती है, तो बस का त्वरण क्या होगा। यहाँ पे हम लोग को त्वरण मांग दिया, ए मांग रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग को देखेंगे कि हम लोग को दिया किया गया है। तो सबसे बोला एक बस चौवन किलोमीटर पर घंटा की चाल से, यानी प्रारंभिक चाल जो है उसकी कितनी दी हुई है, चौवन किलोमीटर पर घंटा। यू जो दिया हुआ वो कितना दिया हुआ है, चौवन किलोमीटर पर घंटा दिया हुआ है, कोई दिक्कत नहीं यहाँ पे।
ठीक है, तो इसको हम लोग क्या करते हैं, मीटर पर सेकंड में बदल लेते हैं। जब मीटर पर सेकंड में बदलेंगे तो क्या हो जाएगा, हमको कितना से मल्टीप्लाई करना होगा, हमको मल्टीप्लाई करना होगा कितना से, पाँच बाय अठारह से। पाँच बाय अठारह से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा अठारह तिया चौवन मीटर पर सेकंड में किलो किलोमीटर पर घंटा को जो हम लोग मीटर पर सेकंड में बदलते हैं तो उसके लिए हम पाँच बाय अठारह से मल्टीप्लाई करते हैं। ये बात आप सभी को पता होगा, बखूबी पता होगा। तो ये हो जाएगा पंद्रह मीटर पर सेकेंड, पंद्रह मीटर पर सेकेंड, ठीक है। और भी जो है वो हमारा दिया हुआ है कितना, जीरो दिया हुआ है, भी हमारा जीरो दिया हुआ है। टी हमारा आठ सेकेंड दिया हुआ है, ठीक है, टी हमारा आठ सेकेंड दिया हुआ है। ड्राइवर ब्रेक लगाने पर तो भी जीरो हो जा रहा है, टी आठ सेकेंड दिया, ब्रेक लगाया तो भी जीरो हो जाएगा। और यहाँ पे आठ सेकेंड में रुक जाती है तो टी कहते आठ सेकेंड हो गया। यहाँ पे हमको और कितना हमको निकालना है, ए, ए बराबर नहीं दिया हुआ, ए बराबर हमको निकालना है, ठीक है। तो हम वही फार्मूला लगाएंगे यहाँ पे कि भी बराबर क्या होता है, you plus A T. तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे कि जीरो, भी तो जीरो है मेरा, यू मेरा कितना है चौवन, और you plus A T होता है तो यू हमारा कितना है चौवन है, तो पंद्रह मीटर पर सेकंड निकल गया, चौवन किलोमीटर पर घंटा था तो पंद्रह मीटर पर सेकंड निकल गया, तो यू हो गया पंद्रह, क्या कि मीटर पर सेकंड में, सेकंड में टी दिया हुआ है इसीलिए मीटर पर सेकंड में चेंज किए, टी तो सेकंड में दिया हुआ था इसीलिए मीटर पर सेकंड में चेंज किए। तो यहाँ पे यू जो हो गया वो हो गया पंद्रह, ए हो गया हमारा कितना, आ, ये ए हमारा हमको निकालना है तो ए तो नहीं पता है, ए लिख देंगे, टी की जगह लिख देंगे आठ, ठीक है। तो ये आ जाएगा कितना, तो यहाँ जीरो है, यहाँ पे आ जाएगा फिफ्टीन प्लस आठ है, कोई दिक्कत नहीं। तो ये जो ये प्लस में है इधर इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, तो ये हो जाएगा माइनस पंद्रह बराबर हो जाएगा आठ है, कोई दिक्कत नहीं। तो ए बराबर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ए बराबर यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं कि माइनस फिफ्टीन बाई एट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, नहीं दिक्कत है। तो हम लोग लिख सकते हैं ए बराबर माइनस फिफ्टीन बाई एट, और जब इसको हम लोग काटेंगे तो हमारा आंसर जो होगा वो कितना होगा, one point nine metre per second square, ठीक है, इतना के समथिंग हो जाएगा। तो ये हमारा आंसर हो गया। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन हम लोग करते हैं, और ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है और इस क्वेश्चन को भी हम लोग कर लेते हैं। कह रहा है एक उपग्रह नब्बे मिनट में पृथ्वी की परिक्रमा कर लेता है तो उसकी कोणीय चाल एंगुलर स्पीड होगी, यानी ओमेगा पूछ दिया, कोमी कोणीय चाल ओमेगा एंगुलर स्पीड पूछ दिया कि क्या होगा। सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि दिया गया गया सवाल में, तब उसके बाद सवाल बनता है। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि क्या दिया गया है। तो यहाँ पे दिया गया है टी, टी बराबर कितना है नाइन्टी मिनट, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। इसको हम लोग सेकेंड में चेंज कर लेंगे, तो नाइन्टी इंटू सिक्सटी करते हैं तो हमारा कितना हो जाता है, ये सेकेंड हो जाता है।
ठीक है, इतना हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। और हम देखते हैं कि केंद्र पर जो कोण बनता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, जब किसी भी पृथ्वी के केंद्र पर जो कोण बनता है, केंद्र पर जो कोण बनता है वो होता है two pi radian, two pi radian, ठीक है। और थीटा जो होता है कोणीय विस्थापन, कोणीय विस्थापन जो होता है, कोणीय विस्थापन, कोणीय विस्थापन जो होता है वो होता है थीटा बराबर टू पाई रेडियन, ठीक है। इस बात को आप लोग को याद रखना होगा, ठीक है। और हमारा ओमेगा जो होता है वो होता है कोणीय चाल, और ओमेगा बराबर जो होता है, ठीक है, ओमेगा बराबर जो होता है वो होता है थीटा बाय टी, ठीक है। तो यहाँ ओमेगा देंगे, ओमेगा बराबर लिखेंगे टू पाई रेडियन, ठीक है, क्या कि थीटा हमारा टू पाई रेडियन है। केंद्र पर जो कोण बनता है पृथ्वी के केंद्र पर, किसके, पृथ्वी के केंद्र पर कोण जो बनता है, ठीक है, तो केंद्रीय जो विस्थापन हो जाएगा वो थीटा बराबर हो जाएगा टू पाई रेडियन, तो थीटा के जगह टू पाई रेडियन दे दिए। और यहाँ पे नब्बे गुना साठ है, कितना है, नब्बे गुना साठ है, तो यहाँ पे जो टू दिए पाई दे दिए तो रेडियन तो ये अलग चीज़ हो गया, पर टू इंटू पाई के जगह तो हमको मान देना होगा, तो three point one four one ले लिए, और यहाँ पे ले लिए नब्बे गुना साठ। हाँ, जब इसको हम लोग काटेंगे, आप काट के देख लीजिएगा, काटेंगे तो आपको आंसर निकलेगा कितना, जीरो दशमलव जीरो जीरो वन वन सिक्स रेडियन के समथिंग, ठीक है। तो ये हमारा इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। मैंने काटा नहीं है ताकि वीडियो लंबा हो जाएगा, मैं वीडियो बहुत शॉर्ट बनाना चाहता था ताकि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कर सके। आप लोग को अगली सीरीज चाहिए तो कम से कम तीस लाइक इस वीडियो को दे दीजिए। चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जो भी क्वेश्चन समझ में नहीं आया आप कमेंट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं, आपका प्रॉब्लम क्या है आप पूछ सकते हैं, मैं उसका सॉल्यूशन करने की कोशिश करूंगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ये मेरे द्वारा एक छोटी सी शुरुआत है, ठीक है, तो आप लोग इसे सपोर्ट जरूर कीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके बाय, जय हिंद, जय भारत।